A very good evening everyone, this is Pawan Sharma and friends, I welcome you all to my channel. And guys, इस वीडियो में हम बात करेंगे Intraday Stocks के बारे में जो रहेंगे सेवन्थ ऑफ मई थर्सडे के लिए। And before we move on, a small disclaimer guys, that all these videos are for education purposes. And guys, पूरा वीडियो सुनिए, बहुत सारी इंफॉर्मेशन होती है। जब मैं आपको कुछ बताता हूं तो उसके पीछे एक रीजन भी देता हूं, वो रीजन आपके बहुत सारे काम भी आते हैं। तो जैसे मैंने आपको कल एक रीजन दिया था, जिसमें से अगर रिकैप की बात करते हैं तो मैं आपको भारत फोर्ज में मैंने आपको रीजन दिया था कि भारत फोर्ज ने एक बुलिश हरामी पैटर्न बनाया है। एमएनएम में मैंने आपको रीजन दिया था कि इसने इन्वर्टेड हैमर पैटर्न बनाया है। ये दोनों पैटर्न जो होते हैं ये बुलिश पैटर्न होते हैं, which means हमारे लिए बाइंग साइड ज्यादा पॉसिबिलिटी रहेगी सेल साइड की। तो I have seen few guys have taken it very seriously, उन्होंने मुझे मैसेज भी किया था, कमेंट सेक्शन में जाके देखिएगा, and they actually figure out that कि मैंने क्या कहा था। लेकिन अगर आप ये चीज मिस कर देते हैं, सिर्फ जाके लेवल्स चेक करते हैं, तो बहुत सारी चीज आप मिस करते रहेंगे, तो इसलिए पूरा वीडियो से। तो अगर हम सीएससी की बात करें रिकैप पे, तो सीएससी में हमारे दोनों टारगेट हिट हुए हैं। सेल साइड में भारत फोर्ज में हमारे फर्स्ट टारगेट हिट हुआ है बाय की तरफ। अगर हम बात करते हैं एमएनएम में, एमएनएम ने एक अच्छा राइज लिया और एक अच्छा फॉल लिया। इनिशियली फॉल आया था, फिर उसके बाद एक अच्छा राइज हुआ, और आरबीएल ने एक काफी अच्छा मूव लिया on the upside and hit both our target on the buy side. अगर आज पूरे दिन का मार्केट डैशबोर्ड की बात करते हैं तो पूरा दिन मार्केट आज रेंज बाउंड रहा है। कैसे, मैं आपको दिखाता हूं। अगर आपको याद हो तो मैंने एक, अगर आप मेरे चैनल पे होंगे तो आपके फोटोग्राफ्स याद होगा। ये मैंने दो बजे के आसपास पिक किया था, around two o'clock I have click this one. And if you look at here, it entered into this range around ten o'clock, और उसके बाद देखिए पूरा दिन उसी रेंज में ट्रेड करता रहा। और ये काफी वॉलेटाइल था। वॉलेटाइल क्यों था? सेवेंटी रुपीज की रेंज में चल रहा था। अगर आप इस रेंज में फंस जाते हैं तो बेस्ट क्या होता है? बेस्ट ये होता है कि आप अराउंड कॉस्ट निकल जाएं। अगर आप अराउंड कॉस्ट नहीं निकल पाएंगे तो एक बहुत बड़ा लॉस आप ले सकते हैं। इसीलिए कहा जाता है it's always best to exit around cost if in case you are not getting any profit. तो इसीलिए मैंने आपको ये बताया था कि so that you can understand कि हर रोज ट्रेडिंग के लिए मार्केट नहीं हो सकती है। कभी-कभी ऐसा होता है कि you have to stick out from the stay out from the market. और गाइज, अगर आपको इस तरह से लाइव अपडेट चाहिए मार्केट में तो आपको मुझे मेरे Telegram Channel के ऊपर जाके ज्वाइन करना पड़ेगा, जिसके लिए पहले टेलीग्राम इंस्टॉल कीजिए और सर्च कीजिए मेरे Telegram Channel के नाम से, which is Voodoo Trainings, आपको मिल जाएगा। और मार्केट डैशबोर्ड के बारे में बात करते हो तो मार्केट ने ज्यादा बड़ी मूवमेंट नहीं ली है। थर्टी पॉइंट्स तो गैप अप ओपन हुआ ही था, थर्टी पॉइंट्स ऊपर क्लोज हुआ है, which is ninety two seventy one. अभी भी नाइनटी थ्री फिफ्टी के नीचे है, याद रखिएगा।
सेंसेक्स में भी 232 पॉइंट्स का अप मूव देखने को मिला है। यूएसडी आईएनआर थोड़ा सा वीक रहा है आईएनआर यूएसडी के मुकाबले, कल से 17 पैसे वीक रहा है। Bank Nifty has given a very good movement and close around 422 points up. Reason क्या था? एक तो लॉकडाउन जो नॉर्म्स है वो ईज आउट होते जा रहे हैं। दूसरा जो न्यूज चल रहा है कि इटली ने वैक्सीन बना दी है and they are successfully saying that it is actually working on humans also. और बहुत सारे उसके साथ में और इंफॉर्मेशन आया है कि बहुत सारे क्लिनिकल ट्रायल शुरू हो चुके हैं, बहुत सारी जगह पे ह्यूमन टेस्टिंग शुरू हो चुकी है, which is not published but yes it is coming in. तो दैट्स वाई मार्केट काफी अच्छा पॉजिटिव रहा। उसके बाद में कुछ जो है ऑटो कंपनीज ने अपने सिलेक्टिव डीलरशिप को ओपन कर दिया गया है और with a promise of home delivery, आप वहां नहीं जाएंगे, गाड़ी आपके घर आएगी अगर आपने पहले ही डिलीवरी बुक कर रखी है या आपके माइंड में ऑलरेडी कार है, so you can talk to them over the phone and they will do all the paper works and they will send a guy who will be medically fit और वो आपके सारे पेपर वर्क करके आपको गाड़ी डिलीवर करके आ जाएगा। अगर हम बात करते हैं आज एक्टिविटी के बारे में, तो आज एफआईआई ने 916 करोड़ का सेल किया है, डीआईआई ने 1141 करोड़ का बाय किया है। ओके, बात करते हैं सेक्टर एनालिसिस के बारे में। आज देखिए सेक्टर एनालिसिस में एक तो फाइनेंस ने तो अच्छा किया ही है, देखिए फाइनेंशियल सर्विसेज और ऑटो, इन दोनों ने तीनों ने मिलके आज मार्केट को ऊपर लेके गए हैं। फाइनेंशियल सर्विसेज क्यों? क्योंकि जो अभी ये जो जैसे मैंने कहा था कि जैसे ही ऑटो के बारे में बात शुरू होगी तो फाइनेंस कंपनीज को ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि उनके लिए बहुत सारी न्यूज है। और कुछ जो ईएमआई का जो इश्यू चल रहा है उस पर भी कुछ सेटलमेंट देखने को मिली है बिटवीन बैंक्स एंड एनबीएफसीज में। ओके, और ऑटो देखिए सेम रीजन कि प्रोडक्शन शुरू हो गई है लिमिटेड कैपेसिटी के साथ में, डीलरशिप ओपन हो गई है लिमिटेड कैपेसिटी के साथ में, which means it is getting somewhere a good kind of start from today. तो इसी वजह से मार्केट में थोड़ा सा बुलिशनेस देखने को मिला है and because of that we see a market rising also. अगर हम रूल की बात करें, हमेशा याद रखिएगा अगर पैसा आपकी जेब से नहीं गया तो कल रिकवरी हो सकती है, थोड़ा बहुत तो जाता ही है लेकिन नेक्स्ट डे रिकवरी हो जाएगी। लेकिन अगर आपकी जेब से पैसा बहुत ज्यादा चला गया है तो रिकवरी भी महीनों में होती है फिर। तो never sit into a very big loss, always try to have minimum loss as possible. और एंट्री का वेट कीजिए, टच एंड रन के चक्कर में फंस जाएंगे। आज हमारे पास कौन सा था? टीवीएस। टीवीएस एक दो मिनट के लिए भी अपने लेवल पे नहीं रहा था एंड स्टार्टेड बाउंसिंग बैक। इस कंडीशन से थोड़ा सा बच कर रहिए कि ऐसा सिचुएशन ना आए आपकी लाइफ में। चलिए आगे बात करते हैं। मैं आज मैं फिर से भारत फोर्ज को पिक कर रहा हूं। तो भारत फोर्ज में देखिए कल हमारे पास ये था, आज हमने अच्छा कैंडल देखा, और अगर ये राइज करता है 285 के आसपास है, तो देखिए यहाँ के लेवल, इसका, इसका हाई, इसका हाई, अगर इन सब के हाई को देखोगे, आप इसके लो को देखोगे तो आपको एक सपोर्ट नजर आएगा, एक रेसिस्टेंस नजर आएगा। अगर ये ब्रेक होता है तो एक अच्छी मूवमेंट हमें अपसाइड की तरफ देखने को मिलेगी। तो अगर भारत फोर्ज ब्रेक करता है 287 को तो बाय करेंगे, स्टॉप लॉस 284 का रहेगा, फर्स्ट टारगेट 290 और 293 का second target. And if it break 282, sell it with a stop loss of 285, keeping your first target as 279, second target as 276. और गाइज अगर आपको, जैसे मैंने कहा लाइव सपोर्ट के लिए, तो मेरे टेलीग्राम का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है, आप डायरेक्टली टेलीग्राम डाउनलोड करके उस लिंक को यूज कीजिएगा, तभी वो एक्टिव होता है, अदरवाइज नहीं होगा। एंड गाइज मेरा अगला पिक रहेगा एक्सिस बैंक का। एक्सिस बैंक ने देखिए नीचे की तरफ लास्ट कैंडल है, ये लास्ट कैंडल बताता है कि मार्केट में थोड़ा सा पॉजिटिव मूवमेंट है। It shows that we can see a rise in Axis Bank tomorrow. तो अगर ये ऊपर जाता है तो हम इसको बाय करेंगे 394 के ऊपर। 390 का स्टॉप लॉस रहेगा, फर्स्ट टारगेट रहेगा 398 का, सेकंड टारगेट रहेगा 402 का। और अगर एक्सिस बैंक ब्रेक करता है 384 को तो sell it with a stop loss of 388, your first target will be 380, second target रहेगा 376 का। एंड गाइस अगर आप टेक्निकल इंडिकेटर के फैन हैं, अगर आप चाहते हैं कि टेक्निकल इंडिकेटर यूज करें, बिल्कुल यूज कीजिए, लेकिन हर रोज चेंज मत कीजिए, बहुत लंबा आपको नुकसान हो जाएगा अगर हर रोज चेंज करते रहेंगे तो। आपको करना क्या है, आपको ये करना है कि आपको एक इंडिकेटर को चूज करना है, उसकी स्ट्रेंथ, उसकी नेगेटिव को आपको आइडेंटिफाई करना है और उसी को यूज करते रहना है। यही आपका स्ट्रेटेजी बनकर निकल के आएगा बाद में। आपको पता है कि जो ये आपको सॉफ्टवेयर सेल करते हैं, वो सॉफ्टवेयर क्यों सेल करते हैं आपको? क्योंकि वो सॉफ्टवेयर एक ही चीज बताता है आपको। वो सॉफ्टवेयर का एक ही रीजन होता है कि उसमें कुछ ऐसी जो है कोडिंग की गई है जो एक ही सेटअप को, एक ही इंडिकेटर को यूज करके आपको बायर सिग्नल सिग्नल देता है। बस आपको यही करना भी है। तो सिग्नल उसमें खरीदने के बजाय खुद इंप्लीमेंट करना शुरू कर दीजिएगा। चलिए अगली बात करते हैं। अगला पिक है मेरा बर्जर पेंट का। बर्जर पेंट ने नीचे जाने के बाद में एक इंडिसिसिव कैंडल बनाया है, जो कि ये बताता है कि हो सकता है कि कल मार्केट में पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिले इन बर्जर पेंट ऑल्सो। तो अगर ऐसा कुछ रहा तो हम बाय करेंगे 468 के ऊपर। स्टॉप लॉस रहेगा 464 का, फर्स्ट टारगेट रहेगा 472 का और सेकंड टारगेट रहेगा 476 का। लेकिन अगर मार्केट वीक रहा किसी रीजन की वजह से, क्योंकि आज कल हर रोज रीजन चेंज होते जा रहे हैं, तो आप उसको सेल करेंगे 460 के नीचे। स्टॉप लॉस रहेगा आपका 464 का, फर्स्ट टारगेट 456 का, सेकंड टारगेट आपका रहेगा 452 का। और गाइस अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जाके उसको सब्सक्राइब कीजिए। जो भी लेटेस्ट टॉपिक होता है हम उसके ऊपर वीडियो बनाते हैं। ये वीडियोस आपके लिए होती हैं so that you can get that knowledge. बहुत सारे इश्यूज थे जिसमें 80% of people does not even know what is right issue. Gap trading के बारे में बहुत से लोगों को नहीं पता था, ठीक है, तो हमने गैप ट्रेडिंग के बारे में आपको बताया। तो अगर आप इसको सब्सक्राइब करेंगे तो ऐसी वीडियोस के आपको नोटिफिकेशन आते रहेंगे और you will keep getting all the knowledge which we are trying to share with you, right. और गाइज अगर आपको ये सब चीज सीखना है, चार्ट कैसे रीड करते हैं, स्टॉक्स को कैसे सिलेक्ट करते हैं, कल मार्केट पॉजिटिव क्यों रहेगा, मार्केट को हमें इसी लेवल पे क्यों बाय करना है, इसी लेवल पे क्यों सेल करना है, कौन सा ऐसा एरिया है which will not give you big losses, कौन सा ऐसा एरिया है जहां पे आपको मैक्सिमम प्रॉफिट मिलेंगे। Okay, I was just trying something yesterday, just let me show you something. और गाइस अगर आपको ज्यादा इंफॉर्मेशन चाहिए हमारे प्रोग्राम के बारे में तो you can call और WhatsApp on 9711411007। ये मेरा जो है पे आउट जो मैं अपने इसमें अकाउंट से निकालता हूँ, so you can see from nineteen February को, फिर मैंने ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी को निकाले, फिर मैंने थर्टींथ मार्च को निकाले, फिर ट्वेंटी सिक्स मार्च को, एंड सो ऑन। ये मेरा प्रॉफिट है जो मैं अपने अकाउंट से निकालता रहता हूं फॉर my personal use, जो भी हम खर्चा करते हैं, क्योंकि यही वो जो होता है जो हमारा प्रॉफिट होता है। तो you can see here it is something which this is my profit every single, तो हर मंथ में एक अच्छा प्रॉफिट मिलता रहता है। तो ये ग्रे एरिया जो होते हैं ना, वो आपको पता होना चाहिए कहाँ पे मैक्सिमम प्रॉफिट छुपा हुआ, कहाँ पे लॉस छुपा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला मेरा जो पिक है वो है भारत पेट्रोलियम का। भारत पेट्रोलियम में मैंने इसलिए किया कि देखिए एक गैप डाउन ओपन हुआ और एक अच्छा राइज लिया है, तो अगर एक ट्रेंड कंटिन्यू रहेगा तो हम बाय करेंगे 347 के ऊपर। स्टॉप लॉस रहेगा 344 का, फर्स्ट टारगेट 350 का, सेकंड टारगेट 353 का। और अगर ये ब्रेक करता है 340 को तो then we are going to sell it with a stop loss of 343, first target 337, second target 334 का रहेगा। आप अगर चाहते हैं निफ्टी और बैंक निफ्टी को ट्रेड करना और चाहते हैं कि आपको लॉसेज ना हो, रेगुलर प्रॉफिट आता रहे, बड़ा ना सही लेकिन रेगुलर प्रॉफिट, तो आपको Options Strategies को सीखना चाहिए, वही आपको ज्यादा प्रॉफिट देंगे। अगर आपको इस प्रोग्राम के बारे में ज्यादा जानकारी चाहिए then you can call on the number given on the screen और WhatsApp on the number. Okay, चलिए आगे बढ़ते हैं। निफ्टी और बैंक निफ्टी के बारे में बात करते हैं। तो ऐसा तो ज्यादा बड़ी मूवमेंट रहा नहीं है, तो हल्का सा मैंने चेंज किया है। अब कल हम बाय करेंगे निफ्टी को ओनली इफ इट ब्रेक 9350। क्यों? क्योंकि उसके ऊपर ही उसके अंदर पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिलेगा। स्टॉप लॉस रखेगा 9320 का, फर्स्ट टारगेट 9450 का, सेकंड टारगेट रहेगा 9500 का। लेकिन अगर निफ्टी ब्रेक करता है 9240 को, sell it with stop loss of 9270, पहला target 9150 and 9100 would be the second target. Bank Nifty a good movement, if in case ये कंटिन्यू रहा तो हम बैंक निफ्टी को बाय करेंगे 19,800 के ऊपर। स्टॉप लॉस रहेगा 19,730 का, फर्स्ट टारगेट 20,000 का, सेकंड टारगेट 20,200 का। आप मेरे से बहुत बार पूछते हैं कि हमें कौन सा स्ट्राइक प्राइस बाय करना चाहिए, कौन सा स्ट्राइक प्राइस सेल करना चाहिए। जो मार्केट प्राइस आपका चल रहा होता है उस टाइम पे उसी के आसपास का, अगर मान लीजिए 19,800 प्राइस चल रहा है तो आप या तो 19,700 बाय कीजिए या 19,900 बाय कीजिए या 19,800, which means 100 rupees up down या एग्जैक्टली उसी पॉइंट पे, या जो भी उसकी क्लोजेस्ट प्राइस होता है उसी को बाय कीजिए, क्योंकि वही एक ऐसा पॉइंट होता है जो आपको सबसे ज्यादा प्रॉफिट देके जाएगा। तो अगर मार्केट नीचे गिरता है तो देखिए आपको क्या करना है फिर, अगर मार्केट 9550 के नीचे जाता है तो 9550 के आसपास में कौन सा स्ट्राइक प्राइस मिलेगा, या तो 19,600 का मिलेगा या 19,500 का मिलेगा, तो कोई भी ले लीजिएगा। बहुत ज्यादा चाहते हैं तो 19,400 ले सकते हैं अगर नीचे गिर रहा है तो, इससे ज्यादा नहीं हो सकता। इससे ज्यादा लेंगे तो आपको प्रॉफिट नहीं होगा, इसीलिए अपने मार्केट के आसपास वाला प्राइस चूज कीजिए। ओके, और अगर 19,550 के नीचे आता है then sell it with stop loss of 19,630। पहला टारगेट 19,300 का रहेगा, सेकंड टारगेट 19,100 का रहेगा। कोई भी क्वेश्चन हो, आपका क्वेरी हो, do write them down the comment box below the video, I will be happy to answer all of them. Telegram live support के लिए ज्वाइन करना है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वेबसाइट पे है, और कुछ लिंक्स अवेलेबल हैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वेबसाइट पे, if in case you want to open those accounts. Alright, so and don't forget to subscribe before leaving. And that's all guys, I will see you into my next video. Have a nice day, take care.